पाखंड एक आवश्यक विषय वाणी पीडिया से पाखंड एक पापूर्ण कार्य है। यदि कोई शुरू से ही पवित्र है तो पाखंडी बनने की कोई संभावना नहीं होगी। वह अपने सभी व्यवहारों में बहुत स्पष्ट और खुला रहेगा। पाप होते ही पाखंड आ जाएगा। एक आध्यात्मिक व्यक्ति का अंदर और बाहर एक जैसा होना चाहिए। चरित्र में कमजोरी पाखंड है। यदि कोई कमजोर है तो उसे पुजारी जैसा आध्यात्मिक पद नहीं लेना चाहिए। गुरुवार की शरण में आने के बाद उनकी बातों पर संदेह करना भी पाखंड है। सबसे पहले व्यक्ति को आश्वस्त होना चाहिए। इसलिए आध्यात्मिक गुरुवार और शिष्य का ये कर्तव्य है कि वे एक दूसरे को स्वीकार करने से पहले संगति करें। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स पाखंड श्रेणी में देखा जाता है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित चौदह उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उद्धरण एक में विश्वास करके दूसरे को तुच्छ समझकर पाखंडी बनने से बेहतर होगा कि दोनों भाइयों को तुच्छ समझकर नास्तिक बने। चैतन्य चरितामृत अन्यता लीला पाँच दशमलव एक सात सात। कोई जानवरों को मारना जारी नहीं रख सकता और साथ ही एक धार्मिक व्यक्ति भी बना रह सकता है। वह सबसे बड़ा पाखंड है। ईसा मसीह ने कहा था, हत्या मत करो, लेकिन पाखंडी फिर भी खुद को ईसाई बताते हुए हजारों बूचड़खाने चलाते हैं। इस श्लोक में ऐसे पाखंड की निंदा की गई है। दूसरों को खुश देखकर खुश होना चाहिए और दूसरों को दुखी देखकर दुखी होना चाहिए। यह पालन किया जाने वाला सिद्धांत है। श्रीमद् भागवत छह दशमलव एक शून्य नौ। यहाँ तक कि धर्मों के प्रमुख भी साधु बनने की कोशिश में जानवरों की हत्या में लिप्त रहते हैं। मानव समाज में यह उपहास और पाखंड असीमित विपत्तियां लाता है, इसलिए कभी-कभी बड़े युद्ध होते हैं। चैतन्य चरितामृत मध्य लीला चौबीस दशमलव दो पाँच एक। उच्च अधिकारियों द्वारा धोखाधड़ी और पाखंड बर्दाश्त नहीं किया जाता है। यदि कोई समझता है कि पाप क्या है, तो उसे इसे ईमानदारी और अफसोस के साथ छोड़ देना चाहिए और अपने एजेंट शुद्ध भक्त के माध्यम से भगवान के कमल चरणों में आत्मसमर्पण करना चाहिए। चैतन्य चरितामृत मध्य लीला चौबीस दशमलव दो पाँच तीन। मंत्रियों का मंत्रिमंडल अक्सर दलीय और समूह स्वार्थ के कारण बदलता रहता है। हर कोई मरते दम तक राज्य के संसाधनों का दोहन करना चाहता है। कोई भी व्यक्ति राजनीतिक जीवन से तब तक सेवानिवृत्त नहीं होता जब तक उसे मजबूर न किया जाए। ऐसे निम्न श्रेणी के आदमी लोगों का भला कैसे कर सकते हैं?
इसका परिणाम भ्रष्टाचार, साजिश और पाखंड है। उन्हें श्रीमद् भागवतम से सीखना चाहिए कि विभिन्न पदों का प्रभार सौंपने से पहले प्रशासकों को कितना आदर्श होना चाहिए। श्रीमद् भागवत एक दशमलव एक दो अठारह एक शिष्य को कभी भी पाखंडी नहीं होना चाहिए या अपने आध्यात्मिक गुरुवार के प्रति विश्वासघाती नहीं होना चाहिए। श्रीमद् भागवत छह दशमलव सात पंद्रह जब भगवान को पता चला कि उनके एक गृहस्थ भक्त की पत्नी गर्भवती है, तो उन्होंने बच्चे को एक निश्चित शुभ नाम देने के लिए कहा। इसलिए जबकि भगवान ने गृहस्थों को निमित्त यौन संबंध रखने की मंजूरी दी, वह उन संन्यासी लोगों के लिए वज्र की तरह थे जिन्होंने स्नान करते समय पानी के नीचे पानी पीना नामक विधि से धोखा देने की कोशिश की। उपवास के दिन। दूसरे शब्दों में, उन्होंने अपने अनुयायियों के बीच कोई पाखंड बर्दाश्त नहीं किया। चैतन्य चरितामृत परिचय दया के सागर श्री chaitanya mahaprabhu ने कनिष्ठ हरिदास को फटकार लगाई ताकि वे भक्ति पंक्ति में स्थापित हो सके। शुद्ध भक्ति सेवा में लगे हुए व्यक्ति को पाखंडी नहीं होना चाहिए। संन्यास में भक्ति में लगे व्यक्ति के लिए महिलाओं के साथ अंतरंग संबंध रखना निश्चित रूप से पाखंड है। यह सजा कनिष्ठ हरिदास को भविष्य के सहजियाओं के लिए एक उदाहरण के रूप में दी गई थी, जो रूप गोस्वामी और अन्य प्रामाणिक संन्यासियों की नकल करने के लिए त्याग की पोशाक अपना सकते थे, लेकिन गुप्त रूप से महिलाओं के साथ अवैध संबंध रखते थे। चैतन्य चरितामृत अन्यता लीला दो दशमलव एक चार तीन कई स्वामी ने पिछले अस्सी वर्षों या उससे अधिक समय से प्रचार के इस पाखंडी साधन को अपनाया है, लेकिन कोई भी पूरी दुनिया में कृष्ण चेतना के वास्तविक पंथ का प्रचार नहीं कर सका। चैतन्य चरितामृत आदि लीला बारह दशमलव एक दो एक भक्त सभी भौतिक बंधनों से मुक्त है, लेकिन वह कृष्ण भावना भावित गतिविधियों में संलग्न रहता है। ऐसी विशेषज्ञ भक्ति सेवा पाखंड के बिना की जाती है। चैतन्य चरितामृत अन्यता लीला एक दशमलव दो शून्य दो श्री कृष्ण भगवान का सर्व आकर्षक व्यक्तित्व सारी सृष्टि में पूर्ण सत्य है और श्रीमद् भगवद गीता ब्रह्मांड के भीतर सर्वोच्च ग्रंथ है। पुराणों जैसे अन्य धर्म ग्रंथों के अनुसार यहाँ तक कि एक चांडाल या पांचवें सामाजिक क्रम का व्यक्ति शूद्र से नीचे अपनी दिव्य भक्ति सेवा के कारण पहले क्रम के व्यक्ति ब्राह्मण से भी अधिक बन जाता है। ईश्वर का संदेश अध्याय दो झगड़े और पाखंड के इस युग में मुक्ति का एकमात्र साधन भगवान के पवित्र नामों का जाप है। कोई दूसरा रास्ता नहीं है। कोई दूसरा रास्ता नहीं है। कोई दूसरा रास्ता नहीं है।
चैतन्य चरितामृत मध्य लीला छह दशमलव दो चार दो। भगवान कपिल ने आगे कहा, ये निर्देश ईर्ष्यालु लोगों, अज्ञेयवादियों या उन लोगों के लिए नहीं है जो अपने आचरण में अशुद्ध हैं। नहीं, ये पाखंडियों या उन लोगों के लिए है जो भौतिक संपत्ति पर गर्व करते हैं। श्रीमद् भागवत तीन दशमलव तीन दो उनतालीस। ऐसी असंतोषजनक स्थिति में पिता और पुत्रों या पति और पत्नी के बीच भी कोई सामंजस्य नहीं है। लेकिन इन सभी प्रतिकूल कठिनाइयों को एक प्रक्रिया से कम किया जा सकता है और वह है भगवान की भक्ति। पाखंड की दुनिया को केवल भगवान की भक्ति सेवा के माध्यम से प्रतिकार करके ही रोका जा सकता है और कुछ नहीं। श्रीमद् भागवत एक दशमलव एक चार चार।